ज्ञानवापी में एएसआई सर्वे रोकने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई आज हिंदू पक्ष ने दाखिल की है आपत्ति। अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी की तरफ से ज्ञानवापी परिसर का एएसआई सर्वे रोकने की मांग वाली याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होगी। मामले की सुनवाई जिला जज की अदालत कर रही है। मसाजिद कमेटी की तरफ से कहा गया है कि एएसआई सर्वे के लिए फीस नहीं जमा की गई है। इस पर हिंदू पक्ष की चार महिला वादिनी के अधिवक्ता विष्णु शंकर जैन ने आपत्ति दाखिल कर दी है। इसमें कहा गया है कि मसाजिद कमेटी की तरफ से यह मुद्दा हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी उठाया गया था, जिसमें कोई राहत नहीं मिली थी। आवेदन खारिज करने योग्य है। आपको बता दें कि चार महिला वादिनी के आवेदन पर जिला जज की अदालत ने 21 जुलाई को ज्ञानवापी में एएसआई सर्वे का आदेश दिया था। इसके खिलाफ मसाजिद कमेटी हाईकोर्ट व सुप्रीम कोर्ट गई थी, लेकिन राहत नहीं मिल सकी। मसाजिद कमेटी की दलील अब दोबारा जिला जज की अदालत का दरवाजा खटखटाया है। मसाजिद कमेटी का कहना है कि एएसआई सर्वे में आ रहे खर्च की फीस नहीं जमा कराई गई है। बिना फीस जमा किए ही सर्वे किया जा रहा है, जो कानून के खिलाफ है। सर्वे के लिए एएसआई को रिट नहीं जारी की गई और न ही लिखित रूप से सर्वे की जानकारी दी गई। सर्वे कानूनी प्रावधान के विपरीत है। दो और मामलों में आज होगी सुनवाई। ज्ञानवापी से जुड़े श्रृंगार गौरी मूल वाद में वादिनी राखी सिंह की तरफ से प्रतीक चिन्हों, देव विग्रहों को सुरक्षित व संरक्षित करने के आवेदन पर मंगलवार को सुनवाई होगी। ये मामला जिला जज की अदालत में विचाराधीन है। इसके जरिए ज्ञानवापी परिसर में मसाजिद कमेटी के पदाधिकारी का प्रवेश प्रतिबंधित करने की मांग भी की गई है। वहीं ज्ञानवापी परिसर में मिली शिवलिंग जैसी आकृति को आदि विशेश्वर बताते हुए पूजा अर्चना की मांग वाली याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होगी। ये मामला सिविल जज शिखा यादव की अदालत में विचाराधीन है। शहर के शैलेंद्र योगी राज ने अधिवक्ता डॉक्टर एस के द्विवेदी व भूपेंद्र सिंह के जरिए अदालत का दरवाजा खटखटाया है।